तो इस टेवल पे अब काम करना थोड़ा मुस्किल है क्योंकि इस टेवल पे हमारे लैप टॉप मॉनिटर और यहां पे हमारे नया सीप्यू की वीडियो ब्लॉग वाले चनल पे मिलेगी लिंक डिस्क्रिप्शन में तो इसको सॉट आउट करते हैं और इस पे तो वीडियो रहेगा तो सबसे पहले हमें जरूगत थी प्लाई की तो यहां पर मैंने 5 फिट बाई 5 फिट की एक प्लाई कट कर ली और फिर हम पहुंच गए मेटल सॉप पे जहां पे लोहे का काम होता है मेटल सॉप पे जानेक बाद से हमने पर्चस की एक बड़ी सी मेटल की पाइब जो की थी दो इंच बाई एक इंच की और फिर उसे हमने अपने टेबल के साइज के अवार्डिंग काट करा लिया तो यहां पर मैंने जो फ्रेम की साइज रखी वह थी 29 इंच उसकी हाइड थी और 22 इंच की चौडाई थी मेरा जो टेबल बने ओ फाइनली धाई फिट हाइ उसके बाद से मैंने इन सारे पार्ट को काट कर आया और सब को एक साथ वेल्डिंग करा लिया तो वेल्डिंग कर आते टायम मैंने गे मिंग टेबल का लुग देने के लिए इसे लोड़ भी ले और देखने में काफी अच्छा भी लगए लगए है तो इतना होने बाद से हम ले आए अपने घर और इसके बाद से से इसके उपर थोड़ी सी रश थी जंग लगी हुई थी तो इसे हमने अच्छे से grinder मार के साफ किया फिर हमने इसे किया पेंट तो पहले पेंट करने हैं और nut bolt से tight कर देना है दोनों stand की बीच की दूरी हमने याप पर तिरपा निच रखी है और इन दोनों stand को back से support देने के लिए आपर हमें प्लाई का टुकड़ा लगा रहा है इस प्लाई का टुकड़े का आगे हम और भी यूज़ करेंगे जैसे की wiring के लिए जो हम बोर्ड के टुकड़े पर लगाएंगे और भी दूसरी चीज़ें जो भी हमें further future में ज़रूरत बढ़ें अब बाहर से जब table अंदर आ गया तो फिर अब हमें monitor लगाना था जो की लगने वाली है दिवाल पे तो दिवाल पे monitor लगाने के लिए पहले हमने इस पर लगाया wall mount और फिर बैक में प्लाई का support लगाया था इस पर और इसे tight करने के बाद से थोड़ा premium look देने के लिए आपर हम सामने bit लगा रहे हैं जो की इसे थोड़ा एक circular look देगा और उपर हमें प्लाई कुछ देखने मच्छी नहीं लग रही है और ये काफी rough surface है तो इसके उपर हम यह पीवीची स्टीकर लगाने से पहले में इसे घिसना पड़ेगा ताकि इसकी roughness खर्तम हो जाए यह पीवीची स्टीकर आपको इजली Amazon पे मिल जाएगा और यह अलग-अलग color variant और design में available है तो उसकी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन हो मिल जाएगी है वहां से जाके आप आसानी से पीवीची स्टीकर को पर्चस कर सकते हैं और एक इंपोर्टन बात अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करना तो बिल्कुली मत बुलना इस वीडियो को और वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट करके जरू जाना और सेर तो क सब्सक्राइब करना ही करते हैं तो इसमें कितना खर्चा आया तो इस टेबल को बनाने मुझे लगभग 2200 रुपए का खर्चा आया और से मॉडल की मिलती जूल्दी टेबल जो की गेमिंग टेबल के नाम से आती है ऑनलाइन 13-14,000 रुपए की मिलती है मिन्स कितना जादे डिफ्रेंस है दस हजार से जादे का डिफ्रेंस है DIY टेबल में और ऑनलाइन वाई टेबल में आप मुझे बताइए कि आपको यह वीडियो कैसी लगी और आप 13,000 रुपए के एक गेमिंग टेबल प्रोफेशनल लेना चाहते हैं या फिर आप खुद एक अच्छी DIY टेबल बना सकते हैं काफी सस्ते में मिलते हैं किसी दूसरे ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के विए बाई बाई जयन वादने माता थैंक्यू फॉर वाचिंग